हेलो दोस्तों, नए ब्लॉग में आपका स्वागत है। हमने बताया था कि गुड़ कैसे बन रहा है तो जब तक उसका जूस निकल रहा था, उसको कढ़ाई पर रखा गया था, वहाँ तक मैंने दिखाया था। अब कढ़ाई पे रखने के बाद लगभग गुड़ तैयार होने जा रहा है तो उसको चलिए देखते हैं। ये हमारा क्या है, कढ़ाई उतर चुका है, देख रहे हैं, इसमें गुड़ है। इसको चला चला के सुखाया जाएगा। सुखाने जब ये सूख जाएगा तो इसको गोल गोल करके लड्डू जैसा बनाया जाएगा। फिर इसको हम घर लेके जाते हैं। ऐसे ही गुड़ बनता है। देखिए, उस समय हमने दिखाया था तो उस समय जूस रखा हुआ था और लगभग वो तीन चार घंटा टाइम हो गया है और ये ऐसा तैयार हो गया है। अब इसको ये लोग चलाते रहेंगे, कम से कम अभी आधा घंटा पैंतालीस मिनट चलाएँगे। उसके बाद ये गुड़ जैसा स्ट्रक्चर में इसको ढाला जाएगा। जब ये थोड़ा सूख जाएगा तो इसको गोल गोल हाथ से बाँध दिया जाएगा, फिर घर लेके जाएँगे। तो ऐसे ही गाँव में गुड़ बनता है और देखिए बहुत मेहनत है गुड़ बनाने में, इतना भी आसान नहीं है। और इसके गुड़ बनाने के स्पेशलिस्ट हमारे साधु जी हैं, देखिए उनसे मिलवाते हैं। बताइए साधु जी, गुड़ बनाना कैसे बनता है
हाँ गुड़ बनता है। पहले गन्ने से पहले जूस निकालते हैं।
और कितने साल से आप गुड़ बना रहे हैं, पहले ये बताइए। हम्म
जूस निकालने के बाद कढ़ाई में डाल करके हाँ एक कोल्हू होता है मशीन में डालते हैं।
हम्म तो कैसे जूस निकालते हैं? हाँ कोल्हू, हमने जो इसके पहले ब्लॉग में दिखाया था मशीन को, उसको कोल्हू बोलते हैं।
कोल्हू बोलते हैं।
हाँ
उस कोल्हू में गन्ने लगाते हैं।
गन्ना डालने के बाद उससे जूस निकलता है।
जूस निकलता है।
तो जूस निकलने के बाद फिर उसको कढ़ाई कढ़ाई में आग पे चढ़ा दिया जाता है।
उस कढ़ाई में
पहले ये बताइए कितना साल का एक्सपीरियंस है आपको गुड़ बनाने का?
छान करके। हाँ दस साल से।
दस साल? झूठ बोल रहे हैं आप।
हाँ हाँ। अरे करीबन पंद्रह हाँ पंद्रह बीस साल से हाँ बीस साल बीस साल से तो यही
कम कम से कम पंद्रह बीस साल से ये, पंद्रह बीस साल से गुड़ बना रहे हैं। और कभी कभी गुड़ में दिक्कत है, कभी कभी बनता है गुड़ जैसा, नहीं तो लिक्विड ही फॉर्म में रह जाता है, उसको बाँध नहीं पाते, तो बड़ा मशक्क़त करना पड़ता है।
हाँ कभी
अभी ये लोग कर रहे हैं, आधा घंटा बहुत मशक्क़त करेंगे तब जाके गुड़ का रूप लेगा। और साधु जी की दाढ़ी देखिए, कितने कितने साल से आपने दाढ़ी नहीं कटवाई है?
बीस साल से हो गए।
बीस साल से इन्होंने दाढ़ी नहीं कटवाई है। इन्होंने कसम खा रखा है कि दाढ़ी नहीं कटवाएँगे, ऐसे ही रहेंगे। छाटते हैं कि नहीं दाढ़ी को?
नहीं नहीं।
छाटते भी नहीं है, इनकी बीस साल की ऐसी दाढ़ी है। और ये गुड़ स्पेशलिस्ट हैं हम लोग के, जब भी गुड़ बनाना होता है इन्हीं को बुलाया जाता है, सारा इन्हीं के देख रेख में गुड़ बनता है। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट ब्लॉग में मिलेंगे। गुड़ का कैसे बनता है हमने सारा कवर किया, नेक्स्ट कुछ और देखेंगे। अभी के लिए इतना ही, thank you.